उद्यापुर के कनहियालाल हत्याकांड के आरोपियों के समर्थन में पोस्ट किया गया एक मैसेज फ़र जी निकला इसका खुलासा मंगलवार को पुलिस ने ही कर दिया जिस यूवक के नाम से सोशल मीडिया पर पोस्ट किया गया वो अजमेर में इंजिनियरिंग कॉलेज का स्टूडिन्ट है जम्मू कश्मीर का ये रहने वाला है और अभी घर पर ही था मैसेज सामने आने के बाद जम्मू कश्मीर में मामला दर्ज करवाया गया घटना जम्मू और कश्मीर में रहने वाले वाहिद मुश्टाक के साथ हुई है उनके नाम से सोचल मीडिया पर एक फोटो वायरल की गई और इसमें उसे का नहीं अलाल हत्याकांड के आरोपियों का समर्थन करते भी दिखाया गया फोटो सामने आने के बाद अजमेर के आदर्श नगर थाना पुलिस ने वाहत के खलाफ मामला दर्च किया जाच के लिए विशेश टीम का घठन किया गया पुलिस ने बताया कि सोचल मीडिया पर वायरल मैसेज के संबंद में जाच की गई वाहिद के कॉलेज प्रसाशन के बयान दर्ज किये गए जिन्होंने अपने बयानों में बताया कि वाहिद हमारे कॉलेज में तीसरे एर का छात्र है जो कॉलेज से 20 मई 2022 को परिक्षा समापत होने के बाद अपने गाम कुल गांद यानि जम्मू कश्मीर गया हुआ है कॉलेज प्रसाशन ने बताया कि हम लोगों को भी सोशल मीडिया पर कर नहीं आलाल के डाले गए मैसेज की जनकारी प्राप्त हुई तो वाहिद मुश्ताक से मोबाइल फोन पर बात की उसने बताया कि उसे बतनाम करने के नियद से किसी ने गलत पोस्ट वशोशल मीडिया पर वाहिरल की है इसके बाद पुलिस ने वाहिद मुश्ताक से समपरक किया, पता चला कि वो अपने गाओं में ही है कोई पोस्ट नहीं डाला, उसके पिताजी भी पुलिस में है, वह ऐसी गलत पोस्ट के भी पक्ष में नहीं है उसने ये भी बताया कि उसने मोबाइल पुलिस को सुपुर्द कर दिया है, वाहिद ने भी फोटो वाहिद करने वालों के खलाब ठाना कुल गाव जम्मू कश्मीर में मामला दर्च करवा दिया है आरोपियों को सक्त से सक्त सजा मिलनी चाहिए पुलिस ने इंजिनियरिंग कॉलिज के स्टाफ एवं सूतरों से मिली जानकारी के अनूसार छातर वाहिद का व्यावार एवं चरेतर अच्छा होना पाया है वाइरल हो रहे मैसेज को लेकर पुलिस जान्च में जुटी हुई है वहीं चातर की और से दर्ज मामले में भी जम्मू कश्मीर पुलिस की जान्च जारी है हमारे इंस्टरग्राम पेज और फेस्बुक पेज को भी लाइक करें फॉलो करें वहाँ पर भी आपको मिलती है तरह तरह के अपडेट्स हम पूरे राजस्थान से आपके लिए लाते हैं वो खास खबरें जो आपके लिए जरूरी है और वो भी पूरी बेबाकी के साथ पत्रकारिता के इस मुश्किल दौर में आपकी आवाज जिम्यदारों तक पहुचाना ही हमारा लक्ष है और ये आपके सहियोग के बिना संभव नहीं है हमारा सहियोग करें स्वतंद्र पत्रकारिता में अपना योगदान दे और जॉइन बटन पर जाकर सदिसिता लें चाहे सबसे जोटी सहायता के रूप में ही क्यों नहों जनता की बेबाक आवाज बने रहें उसके लिए सहियोग आपको ही करना है सब्सक्राइब करिए और जॉइन बटन पर क्लिक कर सदिसिता रहें कीजिए